हे गाईज कैसे आप सब बात करेंगे आज इस वीडियो में एक बूप फिर से सारुख खान की अपकमिंग एंड मच अवेटेड फिल्म डंकी को लेकर जो कि कल फाइनली रिलीज होने जा रही है तो बस जानेंगे आज इस वीडियो में की फिल्म ने अभी तक औल और इंडिया में एडवांस बुकिंग में कितना कलेक्शन कर लिया है तो वर्ल्ड ने इडवांस हासिल की है कि अभी फिल्म पठान और जवान के रिकॉर्ड को ब्रेक कर पाईगी या नहीं जानें आज इस वीडियो में अगर आप भी डाय हाड फैन है सुपरस्टार सारुक खान के तो वडियो कर दीजे लाइक चैनल को सब्सक्राइब अगर आप में अभी तक नहीं किया है तो अब इसे में बात करें फिल्म के कलेक्शन को लेकर तो फिल्म के हर गंटे इस वक्त बुकमाइसो पर बाराजार से भी जादा टिकेट सोल्ड हो रहे हैं तो वही पर ये फिल्म बुकमाइसो और पेटियें पर हर गंटे अब 15,000 प्लस टिकेट सोल्ड कर रहे है अब बात कर यह दिखते फिल्म ने अभी तक 32 करोड की एडवांस हासिल कर लिया अपने पहले दिन के लिए और माना जा रहा है यह फिल्म 35 करोड के भी आखटी को टच कर जाएगी सिर्फ एडवांस बुकिंग में वहीं कर बात करूँ फिल्म के all-over prediction की तो माना जा रहा है यह फिल्म 40 करोड तक की ऑपनिंग ले सकती है और इंडिया नैट बॉक्स आफिस पर तो यहीं यह फिल्म वर्ल्ल एड बॉक्स आफिस पर 80 करोड के आखटी को टच कर सकती है यानि कि all over कहीं ने कहीं ये फिल्म पठान और जवान के comparison में काफी कम इस फिल्म का क्रेज नजर आ रहा है और कहीं ने कहीं ये क्रेज कम है सलार की वज़े से ऐसे में आपकी opinion क्या है आप लोग को में मैंसर कर सकते हो बात की जाए फिल्म के बज़ट की तो फिल्म का बज़ट है देट सो करूर प्लस जहापरस को प्रडियूस किया है खुद सारुक खान ने अपने ही प्रोडेक्शन हाउस में वेल आपकी opinion क्या है और आप इस फिल्म को लेकर कितने excited हो क्योंकि सारुक खान ने कहा है ये फिल्म उनके कैजर की one of the biggest film, one of the best film होने वाली है ऐसे मैं आपकी opinion क्या है, आपकी राइ क्या है, कोन में mention कर सकते हो और आपके साब से दंगी का first day collection क्या रहने वाला है बताना मत बुलिया, comment section में, thank you for watching, keep supporting, bye bye, take care